हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो सभी गवर्नमेंट एग्ज़ाम, सभी मेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम और जितने भी आपके एडमिशन के लिए exams कंडक्ट करवाए जाते हैं, आज की वीडियो उन सभी से रिलेटेड रहने वाली है। सुप्रीम कोर्ट का फाइनल डिसीजन क्या रहा है, तो एक्चुअल में आज सभी को पता है कि आज हियरिंग थी फाइनल अनाउंसमेंट की कि सुप्रीम कोर्ट डिसीजन करने वाला था कि exams जितने भी है वो कैंसिल किए जाएँ, पोस्टपोन किए जाए या फिर तय डेट पर ही आ, किए जाए। तो आज ये पूरा डिसीजन लिया गया है। तो आज मैं डिटेल में पूरा बताने वाली हूँ आपको कि जो पीआईएल डाली गई थी उसका फाइनल रिजल्ट क्या रहा है, स्टूडेंट्स को उस रिजल्ट से सेटिस्फेक्शन होगा या नहीं होगा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखिए ये पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो पूरी इन्फॉर्मेशन को जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। साथ में फ्रेंड्स, यदि आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लाया है अमेजिंग ऑफर। आप लोगों के लिए ब्रांडेड नोट्स NEET UG के लिए डिटेल में और हाई क्वालिटी नोट्स आपके रहेंगे, ये अवेलेबल रहेंगे। प्लस और Iconic सब्सक्राइबर्स के लिए जो प्रिपरेशन को, अगर आपकी जो भी प्रिपरेशन है उसको बूस्ट करना है तो ब्रांडेड नोट्स का आप यूज़ कर सकते हैं। कौन से स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं, सबसे पहले Unacademy की ऐप आपको ओपन करनी है। जब ऐप ओपन करेंगे तो नीचे आपको सिलेबस ऑप्शन मिलेगा, सिलेबस के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सब्जेक्ट्स आ जाएंगे, केमिस्ट्री, बायो, फिजिक्स, किस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के आपको नोट्स चाहिए। जैसे मान लिया जाए आपको बायोलॉजी के चाहिए तो आप बायो पर क्लिक करेंगे तो बायो के जितने भी आपके टॉपिक्स हैं वो पूरे टॉपिक्स आपके ओपन होकर आएंगे। तो किस पर्टिकुलर टॉपिक के आपके नोट्स चाहिए आपको, तो वो आपका पूरा अवेलेबल होगा, ठीक है। और NEET UG के स्टूडेंट्स के लिए बम्पर ऑफर, आज ही खरीदिए 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन और पाइए 2 मंथ्स का एक्सटेंशन फ्री। और आज ही खरीदिए 24 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन और पाइए 3 मंथ्स का एक्सटेंशन फ्री। ये पॉपुलर डिमांड रही है स्टूडेंट्स की, जिस वजह से ये इस बम्पर ऑफर को वापस से निकाला गया है। कितने मंथ का लेना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप एग्जाम को कितने मंथ में क्रैक कर सकते हैं। क्या-क्या बेनिफिट्स है, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के थ्रू आपको क्लासेस मिलेगी, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस होगी, आपके लाइव टेस्ट चलेंगे, क्विजेज आपके रहेंगे, पूरा जो स्ट्रक्चर्ड कोर्स है वो अवेलेबल करवाया जाएगा, पीडीएफ फॉर्मेट आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। तो NEET UG के लिए न्यू बैचेज आपके स्टार्ट हो रहे हैं। NEET UG 2022 के लिए Enthuse batch, Sanjeevani batch and Baahubali batch, तीन न्यू बैचेज आपके स्टार्ट हो रहे हैं। और NEET UG 2023 के लिए ligands batch, Sanjeevani batch and Baahubali batch, इसके लिए भी तीन न्यू बैचेज आपके स्टार्ट हो रहे हैं। तो जिन भी स्टूडेंट्स का NEET UG का ड्रीम है और उनको फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो फाइनेंशियली भी Unacademy के थ्रू हेल्प की जा रही है फॉर NEET 2022 and 2023 aspirants के लिए। Unacademy के थ्रू आप Unacademy आपके लिए Loan प्रोवाइड करवा रही है अगर आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो। और गाइज Unacademy की तरफ से इंडिया के बिगेस्ट वीकली Scholarship Test जो आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री रहेगा, Unacademy Combat है। ये आपका एवरी संडे मॉर्निंग 11 ए एम कंडक्ट करवाया जाता है। इनरोलमेंट बिल्कुल फ्री रहेगा, टेस्ट बिल्कुल फ्री रहेगा और ये आपको मौका मिलेगा 4 करोड़ प्लस तक की Scholarship जीतने का। जिन भी स्टूडेंट्स का रैंक 1 टू रैंक 3 आएगा उनको 1 ईयर NEET UG plus subscription मिलेगा और रैंक 4 टू 10 वाले स्टूडेंट्स को 75% Scholarship मिलेगी। रैंक 11 टू 50 वाले स्टूडेंट्स को 50% Scholarship एंड रैंक 51 टू 150 वाले स्टूडेंट को 25% की Scholarship मिलेगी। तो गाइज ये टेस्ट को फ्री ऑफ कॉस्ट देने के लिए आपसे एक कोड मांगा जाएगा, तो आपको PRIYA2010 कोड यूज़ करना है ताकि जो आपका टेस्ट है वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपका अनलॉक हो जाए और आप इजीली उस टेस्ट को दे सके। साथ में गाइज यदि आप Unacademy का कोई भी फ्री प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो PRIYA2010 कोड से फ्री ऑफ कॉस्ट अनलॉक कर सकते हैं। और यदि आप कोई भी पेड कोर्स लेना चाहते हैं Unacademy का तो आपको अमेजिंग 10% का डिस्काउंट मिलेगा यदि आप PRIYA2010 कोड यूज़ करेंगे। तो गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से डायरेक्टली आप इनरोल कर सकते हैं। तो गाइज अब आ, हम बात करते हैं जो सुप्रीम कोर्ट का फाइनल डिसीजन रहा है थर्टी फर्स्ट में, जो कि हियरिंग की डेट दी गई थी। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के कुछ स्टूडेंट्स के पेरेंट्स थे जो ये चाहते थे कि एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया जाए, जो 12th के एग्ज़ाम है उनको कैंसिल कर दिया जाए। तो कैंसिलेशन के लिए पी आई एल डाली थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो एक हियरिंग हो चुकी है, थर्टी फर्स्ट मई को बोला गया था कि लास्ट हियरिंग होगी और फाइनली डिसाइड कर दिया जाएगा कि एग्ज़ाम का क्या होना है। और ये आप सभी को पता है कि मिनिस्टर्स के थ्रू हाई लेवल मीटिंग की गई थी कि exams का क्या करना है, कंडक्ट करवाना है, पोस्टपोन करना है तो कितना पोस्टपोन करना है, ठीक है, और कंडक्ट करवाया जाना है तो किस मोड में कंडक्ट करवाया जाए, ऑनलाइन, ऑफलाइन, घर से कंडक्ट करवाया जाए, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हो या फिर पूरा डिस्क्रिप्टिव पेपर हो, या फिर थ्री आवर्स के बजाय वन पॉइंट फाइव आवर्स का पेपर हो, इस तरीके से पूरा डिस्कशन किया गया था, ठीक है। तो जो मिनिस्टर्स की फुल जो मीटिंग होगी वो फर्स्ट जून को वापस से होगी और फर्स्ट जून को फाइनल डिसीजन दे दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की जो हियरिंग थी exams को लेकर वो आज ही के दिन थी, थर्टी फर्स्ट मई को सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग थी। तो देखिए देखते हैं क्या डिसीजन रहा है, क्या बोला है सुप्रीम कोर्ट ने exams को लेकर।
तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो Central Board of Secondary Education will release the CBSE decision on board exam 2021 date and format by June first June 2021। ठीक है, the central government has clarified that the CBSE class twelfth board exams 2021 will be conducted, conduct किए जाएंगे। However a PIL seeking cancellation of the CBSE twelfth exam has been filed in Supreme Court. ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में फाइल की गई थी आ, जो 12th के एग्जाम है उसको कैंसिल करने के लिए, and the hearing has been adjourned to thirty first May two thousand twenty one. और जो हियरिंग है वो कब होनी थी, थर्टी फर्स्ट मई। तो आज के दिन आपकी ये हियरिंग होनी थी। तो देखिए हम डायरेक्टली देखते हैं तो आज फाइनल जो डिसीजन है वो क्या निकाला गया। 12th board exam live updates will examine centre decision Supreme Court adjourns to June. ठीक है, अब कब, कब तक टाल दिया गया है ये, थर्ड जून तक टाल दिया गया है। CBSE class twelfth board exam 2021 and ICSE board exam hearing in the Supreme Court has begun. Uh, in this CBSE, uh, Supreme Court hearing, the bench will consider the petition seeking to cancel class 12th board exam amid the COVID-19 pandemic. ठीक है, आप ये देख सकते हैं क्या कंसीडर किया जाएगा इस पेटिशन के बारे में। ये थर्टी फर्स्ट मई का है, आ, हाई कोर्ट का। आ, तो, आ, CBSE class twelfth board exam 2021 and ICSE board exam Supreme Court hearing has begun. In the CBSE Supreme Court hearing, the bench is considering the petition seeking a directive to cancel a class 12th board exam amid the COVID-19 pandemic. A bench of Justice A M uh, Khanwilkar and Dinesh Maheshwari adjourned the hearing to 31st May, asking the petitioner to serve advance copies of the petition to respondents, including Center, CBSE and ICSE. The court on 28th May, uh, said that the CBSE, the ICSE and the Center, uh, should be represented in the hearing. Uh, get quick updates. ठीक है, तो जो हियरिंग है maybe Monday there will be some resolution. Uh, be optimistic, we will hear the matter on Monday, the court had said. Uh, the plea uh, filed by Supreme Court Advocate Mamta Sharma asked for direction to the Center, Central Board of Secondary Education and the Council for the Indian School Certificate, uh, Examination to cancel the CBSE Board Exam 2021 and ICSE Class 12th Board Exams in the view of deadly coronavirus infection. In the, uh, plea, Mrs. Sharma, uh, has requested the Apex Court to CBSE and ICSE to declare the Class 12 Board 2021, uh, on the basis of objective methodology within the specific time frame.
तो जो और जो फाइनल डिसीजन है उसके बारे में क्या बोला है, the centre is expected to announce its final decision on CBSE class twelfth board exam tomorrow first June, ठीक है। ट्वेंटी थर्ड मई को हाई लेवल मीटिंग की गई थी और फाइनल डिसीजन बोला गया है कि फर्स्ट जून को दिया जाएगा। The state governments had submitted their detailed suggestion on the proposal. तो जितने भी स्टेट्स थे सभी स्टेट्स के मिनिस्टर्स को बोला गया था अपने अपने सुझाव देने के लिए कि एग्जाम को कंडक्ट करवाया जाए ना करवाया जाए, आ, किस तरीके की सिचुएशन है। आ, तो फर्स्ट जून तक आ, जो आ, सभी मिनिस्टर्स की राय है वो ले ली गई है और फर्स्ट जून को फाइनली अनाउंस कर दिया जाएगा कि एग्जाम का मोड क्या रहने वाला है, कंडक्ट करवाए जाएंगे या कैंसिल होंगे या पोस्टपोन होंगे, ठीक है। तो गाइज जुड़े रहिए मेरे साथ लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए। यदि आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Okay, thank you guys.